Hlo dear स्टूडेंट, तो लीजिए फिर आपके बाबा प्रेजेंट हो चुके हैं और आपको बता दें ये है हमारा ऑर्गेनिक chemistry का दूसरा लेक्चर। और सबसे बड़ी बात, ऑर्गेनिक का सीरीज हमने स्टार्ट किया है जिसमें नॉमेनक्लेचर चैप्टर चल रहा है। और आपको ये मात्र एक ऐसा चैनल है जहां जहां मुफ्त में मिलेगा पूरा का पूरा ऑर्गेनिक chemistry, यानी 11th का ऑर्गेनिक chemistry, और साथ में हमारा चल रहा है एटॉमिक स्ट्रक्चर का सीरीज। तो आप जाके एटॉमिक स्ट्रक्चर का वीडियो देखिए और इधर हमारा ऑर्गेनिक chemistry चल रहा है, तो दोनों वीडियो देखते रहना दनादन। और हमने बोला था गांव मोहल्ला से लेकर शहर तक कानों कान खबर हो जानी चाहिए, जो आ गए हैं बाबा। और चैनल है Shashi Kumar 152, नाम याद रखने का मतलब नाम ही हमारा काफी है। क्या याद रखने का? नाम याद रखने का और बोलने का। शशि बाबा आ चुके हैं। तो ये हमारा ऑर्गेनिक chemistry का दूसरा लेक्चर है। और सबसे बात बता दे, पहला बात जो क्या करना है, अगर आप आज पहली बार आ, ये वीडियो देख रहे हैं तो सबसे पहले आप जाइए और प्लेलिस्ट में, और प्लेलिस्ट में आपको ऑर्गेनिक chemistry मिलेगा नॉमेनक्लेचर करके, उसमें पहला वीडियो देखिए और फिर आप दूसरा वीडियो देखिए तो ज़्यादा समझ में आएगा। अब आपको हम एक बात बता दें जो होता क्या है, तो ये बात ध्यान में रखना, जो हम पहला समझ अगर आ गया होगा जो ऑर्गेनिक chemistry कैसे आया, कहाँ से आया, धीरे धीरे कैसे विकास हुआ, तो हमको कुछ बेसिक टर्म पढ़ना पड़ेगा जो हमको इससे पहले पढ़ाया गया है। तो आपको केमिकल बॉन्डिंग में ये बताया जाता है जो बॉन्ड कितने प्रकार के होते हैं, तीन प्रकार के। एक तुम्हारा होगा सिंगल बॉन्ड, एक होगा तुम्हारा डबल बॉन्ड, और एक कौन सा होगा ट्रिपल बॉन्ड। याद रखने का, तीन लाइन याद रखने का, बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन भी आया है ट्वेल्थ में। सर जी 11th से ट्वेल्थ में क्वेश्चन आता है, बिल्कुल आता है। तो single bond, double bond, triple bond, note कर लेना इसको। क्या नोट करना? Single bond, double bond, triple bond. इसमें याद रखने का क्या सर, सिग्मा और पाई, सिग्मा और पाई। सिग्मा कैसे बनता है, पाई कैसे बनता है, इस पे ज्यादा डिस्कशन हम नहीं करेंगे। इसके डिस्कशन के लिए आपको इंतजार करना पड़ेगा। हम लेकर आ रहे हैं बहुत जल्द केमिकल बॉन्डिंग, यानी जब हमारा एटॉमिक स्ट्रक्चर खत्म होगा तो उसमें हमको केमिकल बॉन्डिंग जब पढ़ाएंगे तो वहां बताएंगे सिग्मा का निर्माण कैसे होता है, पाई का निर्माण कैसे होता है। लेकिन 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 अभी ध्यान रखने का, एक सिग्मा, एक मतलब सिंगल बॉन्ड में सिग्मा का संख्या एक और पाई का संख्या जीरो, सिग्मा का संख्या एक और पाई का संख्या जीरो। बोलो मेरे साथ, क्या बोला हमने? हमने बोला सिंगल बॉन्ड में सिग्मा का संख्या एक और पाई का संख्या जीरो। सर ये बताइए, जो अगर इसमें डबल बॉन्ड में पूछ दिया तो क्या? टेंशन नहीं लेने का, बाबा है तो लिथो, लिखना क्या है, सिग्मा और पाई। तो सिग्मा कितना एक। सर जी सिग्मा का संख्या हमेशा समान रहेगा, सिग्मा का संख्या हमेशा समान रहेगा। मतलब सर जी जब इसको पढ़ाइएगा तो इसमें भी सिग्मा होगा एक। यस यस यस, बाबा का ज्ञान भरपूर लेना है क्या? जब जब बॉन्ड रहेगा सिग्मा हमेशा वन रहेगा। सर जी बदलेगा कौन? बदलेगा पाई की संख्या। इसमें पाई कितना? वन। इसमें पाई कितना? दो। मतलब सर जी इसमें केवल सिग्मा है, एक सिग्मा है एक पाई है, एक सिग्मा है एक पाई एक पाई, मतलब दो पाई है। याद रहेगा? एक बार बोलो हमारे साथ, कैसे बोलेगा? बिना देखे बोलना है। बोलो, सिंगल बॉन्ड में एक sigma zero pi, single bond में एक sigma zero pi, double bond में एक सिग्मा एक पाई, ट्रिपल बॉन्ड में एक सिग्मा दो पाई। अगर नहीं बोला होगा ना मेरे साथ तो दिक्कत महसूस होगा, देवी दर्शन होगा बोर्ड पे। समझ में आया जी सर? तो हमसे ये क्वेश्चन पूछेगा। अब देखो इतना छाप लिए तो हमारा क्वेश्चन क्या पूछेगा तुमको, यहाँ पे क्वेश्चन पूछता है जो हमको ये बताओ जो निम्नलिखित यौगिक में सिग्मा और पाई की संख्या कितनी होगी, सिग्मा और पाई की संख्या कितनी होगी। तो सिग्मा और पाई की संख्या कैसे निकालेंगे? तो निकालेंगे सर जी, अब एक एक करके है तो क्या करेंगे, पहले स्ट्रक्चर बनाएंगे। सर जी पहला है हमारा C H three C N, तो देखो कार्बन कितना बॉन्ड बनाता है, चार बॉन्ड बनाता है, तो एक दो तीन और चार। H कितना है, तीन है, तो एक H दो H तीन H, और चौथा में आगे क्या जुड़ा हुआ है, C जुड़ा हुआ है, और साइनाइड यानी नाइट्रोजन हमेशा ट्रिपल बॉन्ड बनाता है, तो इसका भी चार कंप्लीट, इसका भी चार कंप्लीट। सर सिग्मा और पाई की संख्या बताओ, तो देखो सिग्मा कहाँ हो जाएगा, यहाँ पर एक सिग्मा, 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 मतलब सर जी सिग्मा की संख्या दो दो चार एक पांच हो गया।
अब बताओ पाई की संख्या क्या होगा? सर जी पाई का संख्या निकालो आप, पाई कितना हो जाएगा? सर जी एक पाई यहाँ, एक पाई यहाँ, मतलब पाई की संख्या दो हो जाएगा। आया समझ में? बोलो कोई दिक्कत, तकलीफ, परेशानी, झंझट, उलझन किसी प्रकार का नहीं सर, आप पढ़ाइए और तकलीफ हो जाए ये तो हो नहीं सकता। नंबर टू, नंबर टू यहां डिस्कस कर लेते हैं ना। नंबर टू क्या है सर जी? सी एच टू और सी ओ है। हम बोले ना एक एक करके स्ट्रक्चर बनाओ। कार्बन लिखो, कार्बन कितना बॉन्ड बनाता है? कल हमने बताया था कार्बन चार बॉन्ड बनाता है, तो एक दो तीन चार, एक एच दो, यहां पर दो एच दो, मतलब सर ये दोनों बॉन्ड जो बच गया है ना वो इस कार्बन के साथ बनाएगा, तो दोनों को एक साथ कर दो। अब ये कार्बन आया और ये ऑक्सीजन आया, और तुमको पता है ऑक्सीजन का क्या वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितना होता है? छह होता है, तो बॉन्ड कितना बनाएगा? दो इलेक्ट्रॉन की जरूरत होती है, तो दो बॉन्ड बनाएगा, तो ऑक्सीजन दो बॉन्ड बनाता है, तो इस कार्बन का भी कंप्लीट, ऑक्सीजन का भी कंप्लीट। सर जी सबका कहानी, सबका मन पूरा हो गया। तो गिनो ना सिग्मा। सर जी इतना आसान क्वेश्चन आप करवाते हैं ना, ये तो लॉलीपॉप है, लॉलीपॉप लग रहा है। अब देखो सिग्मा का संख्या कितना हो गया? चार। अब बताओ इसमें पाई का संख्या, सर जी पाई का संख्या हो गया इसमें एक और एक दो, पाई का संख्या कितना हो गया? एक और एक दो हो गया। बोलो कोई दिक्कत हो रही है? नो सर, नहीं हो रहा, एकदम पक्का, चलो मान लेते हैं। तो अब हमारा क्वेश्चन नंबर आ गया थर्ड, क्वेश्चन नंबर तीसरा। तीसरा क्वेश्चन नंबर क्या है सर जी? तीसरा है हमारा C H two C L two. तीसरा हमारा क्या है? C H two C L two. कुछ नहीं करने का, पहले कार्बन लिखने का और चार बॉन्ड बनाने का, क्योंकि कार्बन चार बॉन्ड बनाता है। चार बॉन्ड बनाया, दो हाइड्रोजन देने का, दो हाइड्रोजन दिया, दो क्लोरीन देने का, दो क्लोरीन दिया। सर जी आप जो जो बोलोगे वही तो हम करेंगे। नो नो भक्त, क्या करना है? जो क्वेश्चन बोलेगा वो करना है। तो क्वेश्चन अब सर जी इसमें सिग्मा का संख्या बताओ, तो दिथो लिथो सिग्मा तिग्मा तिग्मा तिग्मा, यानी आया सिग्मा की संख्या चार, सिग्मा की संख्या चार। सर जी आप ना लॉलीपॉप वाला क्वेश्चन देते हो, पाई तो यहाँ जीरो है, कोई बात नहीं, सीख गए तो लॉलीपॉप है, नहीं सीखे तो सर जी वो और हार्ड वाला लॉलीपॉप है, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। आए हो ना मेरे शरण में, बाबा के शरण में, तो बाबा सिखाएंगे हर कुछ। सर जी ई कैसे बनेगा?
ये तो ज्यादा डेंजर लग रहा है। आ देखना, एक दो तीन चार, वही टिनकवा, एक दो तीन सी, एक दो तीन सी, एक दो तीन, एक दो तीन, गाना बन गया रे, गाना बन गया ना क्या? एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ। सर जी आप गाते भी हो? नहीं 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 नहीं, sigma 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 sigma. बताओ सिग्मा की संख्या एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ। सर सिग्मा आया नौ, आया नौ, अब कितना सर जी पाई का संख्या बताओ। धड़ाक से दो, धड़ाक से दो, क्यों दो? क्योंकि यहां डबल बॉन्ड है, नहीं सर ट्रिपल बॉन्ड है, और ट्रिपल बॉन्ड में एक सिग्मा दो पाई, एक सिग्मा दो पाई। तो मेरे साथ याद करने का, सिंगल बॉन्ड रहेगा तो एक sigma zero pi, double bond रहेगा तो एक सिग्मा एक पाई, ट्रिपल बॉन्ड रहेगा तो एक सिग्मा दो पाई। मतलब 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 सिग्मा की संख्या हमेशा रहेगी समान, और बदलेगा क्या बच्चों भक्तों? तो बदलेगा पाई की संख्या। आया समझ में? बोलो, कोई दिक्कत परेशानी झंझट उलझन नहीं? तो लो ना इसका स्क्रीनशॉट जल्दी से, और हम आते हैं नेक्स्ट टॉपिक लेकर। फटाक से मारो स्क्रीनशॉट, ले लिए स्क्रीनशॉट। अब देखो, अब नया हेडिंग देने का, नया हेडिंग देने का और लिखने का क्या, structural representation of organic compound, structural representation of organic compound मतलब सर जी कार्बनिक यौगिक का संरचनात्मक निरूपण। अब रिप्रेजेंट करेंगे हम। सर जी क्या पढ़ा रहे हैं आप? मतलब देखो हमने बोला था ना नॉमेनक्लेचर है, नामकरण होता है छठियार, तो सबसे पहले बताना ना होगा किस तरह से रखा जाएगा बच्चों को। तो देखो क्या होगा, जैसे मान लो हम लिखे सी फोर एच टेन, क्या लिखे सी फोर एच टेन। अब सी फोर एच टेन को तो हम और तरीके से भी लिख सकते हैं। कैसे लिख सकते हैं सर जी? तो लिख सकते हैं ना C C C C H H H H H H H H H. अब देखो इसमें एच बैठाएंगे, एच क्या है सर जी? हाइड्रोजन है, तो लो hydrogen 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 हाइड्रोजन हाइड्रोजन हाइड्रोजन, ये हुआ। अब हम इसको ना एक और तरीका दर्शा सकते हैं, याद रख, कैसे दर्शा सकते हैं सर जी? तो पहला कार्बन स्टार्ट किए, दूसरा कार्बन यहाँ, तीसरा कार्बन यहाँ, चौथा कार्बन यहाँ। कितना कार्बन था? चार गो। एक लाइन में नहीं दर्शाएंगे, ऊपर नीचे करके दर्शाएंगे। तुम इस, हम नीचे माने हैं, तुम इसको ऊपर भी ले सकते हो। तो एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, और इसको मिला दो लाइन से, ये इसको मिला दो लाइन से, इसको मिला दो लाइन से। सर जी कमाल हो गया, हो गया ना, कोई बात नहीं। तो देखो ऐसा नहीं लग रहा सर इसको आप छोटा कर दिए, इसको आप छोटा कर दिए, तो इसको बोलते हैं संघनित सूत्र। क्या बोलते हैं? संघनित सूत्र, संघनित सूत्र। अब देखो इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं? कंडेंस्ड फार्मूला। क्या बोलते हैं? Condensed formula. अब ये क्या है सर जी? तो ये है आपका, नहीं लग रहा आप पूरा फैला दिया, पूरा फैला दिए, मतलब क्या है? विस्तारित सूत्र। क्या है? विस्तारित, क्या है ये? विस्तारित सूत्र। तो देखो विस्तारित सूत्र हुआ, तो विस्तारित सूत्र क्या होता है? एक्सपेंड फार्मूला। क्या होगा? Expand formula. अब सर जी क्या होगा? आ, ये देखो बॉन्ड लाइन में बॉन्ड दिखा रहा है ना, तो इसका नाम हो जाता है बॉन्ड लाइन। क्या हो जाएगा? Bond line structure, bond line structural formula, bond line structure formula क्या हो जाएगा हिंदी में? बंद रेखा संरचनात्मक सूत्र। लिख लो, बंद रेखा संरचनात्मक सूत्र लिखा, बंद रेखा संरचनात्मक सूत्र। तो कितने तरीके से प्रेजेंट किए सर? एक छोटा किए, एक में पूरा फैला दिए, एक में एकदम रस्सी के जैसा दिखाए। याद रखना शुरू वाला अंतिम वाला कार्बन होता है, और जहां जहां ज्वाइंट होगा, जहां जहां ज्वाइंट होगा वो क्या कहलाएगा? कार्बन कहलाएगा। बात समझ में आया? अब सर जी टाइप टू क्या होता है? तो एगो देखो ना, ये जो दिख रहा है ना, ये टू डायमेंशनल में है सर जी। एगो एक्स है, एगो वाई है, ये बोर्ड पे चिपकल है। अगर मान लो हम बोलते एगो बोर्ड से बाहर बॉन्ड बनाओ, एगो बोर्ड के अंदर बॉन्ड बनाओ, तो गजब हो गया सर जी। बोर्ड के बाहर कैसे हम मारकर ऐसे चिपका दें? ऐसा हो सकता है क्या? नहीं हो सकता। तो टू डी में हम थ्री डी का फोटो बनाएंगे, टू डी में थ्री डी का फोटो बनाएंगे। तो अगर हमको मान लो सी एच फोर का फोटो बनाना पड़े, सी एच फोर का फोटो बनाना पड़े, तो ये लिखेंगे कार्बन, और चार गो बॉन्ड है। कितना बॉन्ड है? चार गो बॉन्ड। तो ये रहा एक हाइड्रोजन, ये रहा एक हाइड्रोजन। अब देखो यहाँ क्या होगा, इसको थोड़ा सा मोटा करो, इसको थोड़ा सा पतला करो। मतलब क्या है सर जी, एक हाइड्रोजन यहाँ होगा, एक हाइड्रोजन यहाँ होगा। अब इसको क्या करो, ऐसे कलर कर दो। सर जी सुंदर लग रहा है, एकदम थ्री डी का फोटो लग रहा है। सर जी थ्री डी में फिल्म देख रहे हैं, आजकल सिनेमा में थ्री डी में भी होता है, लगेगा एकदम सर जी ट्रिपल आर देखे थे, आर आर आर, उसमें तो लग रहा था शेर बाहर आ गया, मजा आ गया सर जी देख के। अबे ये भी देख के मजा आएगा। इसको बोलते हैं वेज, इसको क्या बोलते हैं वेज, इसको क्या बोलते हैं डैश, इसको क्या बोलते हैं डैश। तो मोटा वाले को वेज और आ, लाइनिंग लाइनिंग वाले को डॉट डॉट वाले को क्या बोलते हैं डैश। मतलब क्या सर जी, ये बॉन्ड ना एक ऐसा है, मतलब एक ऊपर है और एक इधर की ओर है। अब क्या है, ये जो वेज वाला बॉन्ड है वो बोर्ड के बाहर है, वेज वाला जो बॉन्ड है वो बोर्ड के बाहर है, और ये डैश वाला जो बॉन्ड है वो बोर्ड के अंदर होगा, इसके पीछे रहा होगा। बात समझना पहले, एक इसके बाहर है, एक इसके अंदर है। बात समझ में आया? चार बॉन्ड बनाता है कार्बन। सर जी ये कौन सा डायमेंशनल है, तो ये थ्री डी है। कौन सा स्ट्रक्चर है, थ्री डी स्ट्रक्चर इसको बोलते हैं। मतलब सर जी त्रिविमीय संरचना, क्या बोलते हैं इसको, त्रिविमीय संरचना, यानी थ्री डी स्ट्रक्चर। क्या है सर जी इसमें, तो इसमें ना एक बॉन्ड बाहर दिख रहा है मीथेन का, यानी वेज वाला, एक बॉन्ड पीछे दिख रहा है मतलब डैश वाला। सर जी मेरे पीछे नहीं, बोर्ड के पीछे रहा होगा, और ये दो इसके प्लेन में रहा होगा। बात समझ में आयो? बोलो तो बोलो, कोई दिक्कत तकलीफ परेशानी झंझट उलझन? सर जी नहीं, कुछ नहीं। तो एक बार और समझ लो ना, structural representation of organic compound, कार्बनिक यौगिक का संरचनात्मक निरूपण। सर जी इसमें क्या करते हैं, तो हम इसको दिखाते हैं, फार्मूला लिखते हैं। अगर छोटा करके लिख दिए तो संघनित सूत्र, बड़ा करके लिख दिए तो विस्तारित सूत्र। और देखो समझाते वक्त ना लिखना नहीं, समझाते वक्त लिखना नहीं, क्यों? क्योंकि तब दिक्कत हो जाएगा। हमारा आ, कान दो है लेकिन काम एक ही बार में करता है। अगर देखोगे तो सुन नहीं पाओगे, लिखोगे तो समझ नहीं पाओगे, तो दिक्कत होगा। इसीलिए क्या है, जो केवल अभी समझना है, ये है बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चरल फार्मूला। क्या है, आबंध रेखा सूत्र या बंध रेखा सूत्र, दोनों बोल सकते हैं। अब इसमें क्या होता है, तो इसमें ज्यादा दिक्कत होता है बच्चों को, कुछ नहीं करना, कार्बन का संख्या गिनकर ऊपर नीचा करके डॉट डॉट दे देना, ऐसे डॉट ऐसे डॉट ऐसे डॉट ऐसे डॉट, चार गो था और सबको मिला दिए लाइन से, बात खत्म। आ सर जी ये कौन सा स्ट्रक्चर है, थ्री डी स्ट्रक्चर है। हम बार बार बोलते हैं हमारे साथ साथ मत लिखना, पहले समझना फिर लिखना। हम स्क्रीनशॉट लेने का टाइम देते हैं। देखो क्या है ना, ऑनलाइन पढ़ने से ऑफलाइन में ज्यादा मजा आएगा। क्यों सर जी? सर जी ऑनलाइन में ना मजा नहीं आता, मजा आता है, टाइम का बचत होता है। जब तुम जाते हो ना रास्ता में टहलते हुए टाइम बर्बाद करते हो, उसमें तुमको मजा आता है, ना कि वहां पढ़ने में मजा आता है। तो ध्यान रखना, ऑनलाइन ज़्यादा सफिशियंट है, जल्दी सीखोगे, कम समय में सीखोगे और सबसे बड़ी बात टाइम का बचत होगा। और सबसे बड़ी बात सर जी क्या बार बार देख सकते हो, तो याद रखना एक बेर दो बेर तीन बेर चार बेर पांच बेर chemistry देखिए हो। तो स्क्रीनशॉट लो झक्कास सा। तो देखो अब हमने कुछ क्वेश्चन लिखा है, क्या करो अभी मोबाइल का स्क्रीन रोको, इस क्वेश्चन को लिखो, जल्दी से बनाओ और बना करके फिर हमारे साथ बनाना। अभी प्ले पॉज कर दो और फिर प्ले करना, कब, जब क्वेश्चन बना लोगे तब। और फिर जब कल हम आएंगे तो कुछ क्वेश्चन को करेंगे। तो देखो क्या करना है, तुम अब मिला सकते हो। क्या करना है सर जी, इसमें संघनित सूत्र लिखना है और हमको आबंध रेखा सूत्र लिखना है। तो हम यहाँ पर लिखते हैं संघनित सूत्र और यहाँ पर लिखते हैं आबंध रेखा यानी बॉन्ड लाइन। कौन सा, बॉन्ड लाइन। अब देखो कैसे बनाएंगे सर जी, बहुत आसान है। इसमें क्या करो, कार्बन की संख्या गिन लो संघनित वाला में, एक दो तीन चार पाँच, यानी कार्बन है पाँच। और कौन प्रेजेंट है सर जी, हाइड्रोजन तीन तीन छः एक सात दो नौ और दो ग्यारह, एच ग्यारह और ओ एच। कोई दिक्कत सर जी इसमें क्या होगा, तो देख लो यहां लिख सकते हो कार्बन कितना, एक दो तीन चार, यानी सी फोर। अब क्या है सर जी, एक दो दो चार छः आठ, यानी H eight, N H two है और सी डबल ओ एच है। अगर चाहो ना तो तुम इसको और शॉर्टकट भी लिख सकते हो, लेकिन वहाँ प्रॉब्लम होगा क्या, तुमको फंक्शनल ग्रुप पहचान में नहीं आएगा। यहाँ क्या करना है सर जी, बहुत आसान है, एक दो तीन चार पाँच छः, यानी एक छः कार्बन, तीन दो पाँच एक छः दो आठ दो दस और तीन तेरह, यानी हाइड्रोजन हो गया तेरह और एक है ब्रोमीन, तो यहाँ लिख दो ब्रोमीन। समझ में आया। अब क्या करना है सर जी, अब इसका बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर खींचिए। बच्चा को दिक्कत यही होता है, कैसे दिक्कत होगा सर जी, बाबा के शरण में आओ ना। देखो सीधा वाला लंबा गिनो पहले, एक दो तीन चार गो लंबा में दिख रहा है ना, तो चार गो डॉट बनाओ, एक दो तीन चार, चार गो डॉट बनाया। अब इसको एक दूसरे से मिला दो, इसको एक दूसरे से मिला दिए। अब क्या करो, तो यहाँ देखो पहला दूसरा, दूसरे नंबर पर एक कार्बन है, तो पहला और दूसरा, दूसरे नंबर पर एक कार्बन है, इसको मिला दो। अब क्या करो सर जी, लास्ट में ओ एच है तो अंतिम में जोड़ दो ओ एच, तो ये लो अंतिम में हम जोड़ दिए ओ एच। बोलो कोई दिक्कत है, समझ में आया? ऐसे करोगे ना तुरंत सीख जाओगे। अब क्या है सर जी, इसको देखो एक दो तीन चार, फिर से आया चार कार्बन, तो करो ना वही एक दो तीन चार, मिला दो इसको सटाक से, मिला दिए। अब क्या करना है सर जी, तो अब ना इधर शुरू में कौन है, एन एच टू, तो शुरू में लिखो एन एच टू, तो ये लो पहला वाले पे हमने लिख दिया एन एच टू। अब क्या है, तो अंतिम में है सी डबल ओ एच, अंतिम में कौन है, सी डबल ओ एच, तो अंतिम में हम लगा देते हैं सी डबल ओ एच। बोलो कोई दिक्कत है? नहीं सर, बन गया। अब देखो ये कौन सा है सर जी, एक दो तीन चार पाँच छः, छः को कार्बन है ना, कुछ नहीं करने का, सीधा सीधा याद रखने का। छः कार्बन है तो एक दो तीन चार पाँच छः, डॉट गिने। अब इसको ऐसे मिलाओ, इसको ऐसे मिलाओ, ठीक है, बॉन्ड लाइन बन गया। अब सर जी एक दो तीन, एक दो तीन, तीन नंबर पर क्या है, बी आर लगा हुआ है, दैट्स ऑल। बोलो कोई परेशानी हुआ, समझने में दिक्कत है तो तुम और क्वेश्चन का प्रैक्टिस कर सकते हो और इसको प्रैक्टिस करना, फिर हम कुछ क्वेश्चन लेकर कल आएंगे और उसके आगे हम डिस्कशन करेंगे। तो ये था हमारा ऑर्गेनिक chemistry का लेक्चर 2, देखना ना भूलिएगा। और सबसे बड़ी बात, पहला लेक्चर भी देखना और कानों कान खबर फैला देना, लाइक सब्सक्राइब और शेयर करने का, और एटॉमिक स्ट्रक्चर भी देखना है जा करके, एटॉमिक स्ट्रक्चर भी हमारा साथ में चल रहा है, तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करिएगा। तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।